Hello everyone, welcome to our channel. दोस्तों, घर और kitchen का काम मुश्किल लगता है ना, तो आज के बाद बिल्कुल फ्री हो जाइए। आपको काम जो है ना आधे टाइम में होंगे, वो भी सारे कंप्लीट होंगे। वीडियो में इन तक बने रहिएगा फ्रेंड। चैनल पर पहली बार तो ज्वाइन जरूर कीजिएगा, हमें से लाइक भी करिएगा। तो चलिए देर न करते वीडियो शुरू करते हैं। और आप हमारे चैनल को दुनिया के कौन से कौन से देख रहे हैं कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। जैकेट वगैरह इस तरीके से रिलेटेड है। होता क्या है कि ठंडी के मौसम में जो है ना धूप भी अच्छी नहीं निकलती है। इस तरीके से अगर धोते नहीं धोते हैं ना बहुत दिनों तक जो है धो ना धोने की वजह से इसमें स्मेल वगैरह भी आने लगती है। तो इसे कैसे जो है दोस्तों बिना धोए आप इसे अच्छे से क्लीन भी कर सकोगे और जो है ना इसके जो बैड स्मेल हो जाते हैं बहुत दिनों तक ना धोने की वजह से उसे भी ख़त्म कर सकते हो। तो बिना धोए कैसे इसे अच्छे से चमका सकते हो दोस्तों, करना क्या है, इस तरीके से देखिए हमने ले लिया है एक छन्नी। जी हाँ दोस्तों, एक छन्नी में क्या करना है, इस तरीके से थोड़ा सा हम लोग ले लेंगे इसमें मीठा सोडा। छन्नी में लेने का वजह यही है कि इस पर जो जब भी जहाँ पे भी हम लोग यूज करेंगे ना बिल्कुल बराबर मात्रा में गिरेगी ना। हमने मीठा सोडा लिए ना उतना ही हमें पाउडर भी ऐड कर लेना। अच्छी खुशबू वाले पाउडर लेंगे ना तो आपके जो है ना जैकेट भी अच्छे महकेंगे, अच्छी लगेगी। इस तरीके से ऊपर से अंदर से, क्योंकि स्मेल जो है ना ज़्यादातर अंदर ही होती है पसीने की वजह से, तो इस तरीके से आपको छन्नी की हेल्प से जो है ना इसे पूरे जैकेट पे इस तरीके से गिरा देना है। गिराने के बाद दोस्तों हमें जो है ना एक मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना, ताकि जितने भी बैड स्मेल वगैरह है ना वो सारे एब्जॉर्ब कर ले। और ये देखिए दोस्तों लगभग हमने इसे दो से तीन या चार पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब करना क्या है दोस्तों, इसे देखिए हमने एक जुराब ले लिया है। जुराब को अच्छे से इस तरीके से हाथों में पहन लीजिए, जुराब हो या फिर इस तरीके से पंजे, कुछ भी दस्ताने वगैरह पहन लीजिए। अब इसे देखिए थोड़ा सा हमने इसे गीला कर लिया है पानी से, अच्छे से गीला कर लेना है ताकि हम इसे सफाई करें तो बहुत ही अच्छे से क्लीन भी हो जाए। तो करना क्या है दोस्तों, इस तरीके से देखिए आपको इसे पूरी अच्छी तरीके से झाड़ते जाना है, ये देखिए, ताकि जितने भी इसमें स्मेल वगैरह है, गंदगी है ना, वो सारे जो है ना अच्छे से क्लीन हो जाए। इस तरीके से देखिए बस आपको झाड़ देना है, हमारा जैकेट जो है बिल्कुल क्लीन हो जाएगा और स्मेल फ्री। फाइनली देखिए फ्रेंड, ये हमारा जो है जैकेट बहुत ही अच्छे से क्लीन हो चुका है। अब थोड़ी देर के लिए इसे अगर हो सके तो धूप में रख दीजिए या फिर ऐसे ही हवा में खुले में छोड़ दीजिए। ये जो है ना थोड़ी सी नमी वगैरह वो सारे सोख लेगी, हमारा जैकेट जो है बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली होती क्या है, इस तरीके से जैकेट हो या फिर इस तरह की जैकेट हो उसे ही आप इस तरीके से क्लीन कीजिए। इस तरह की जो जैकेट होता है, स्वेटर वगैरह होते हैं ना, उसको आप क्लीन मत कीजिए, क्योंकि आप इसमें से कितना भी झाड़ेंगे ना इसके छोटे छोटे कंजा इसमें घुस जाते हैं और इसकी जो है ना आपको किचकिच लगेगा पहनने में। तो ध्यान रहे दोस्तों, स्वेटर नहीं करना। इस तरह के जो जैकेट होते हैं ना, इस तरह के मटेरियल वाले होते हैं, आप उसकी ही सफाई कीजिएगा इस तरीके से। तो होप करती हूँ तरीका पसंद आया हो। सुंदर सुंदर डिजाइनर चूड़ियों से रिलेटेड अभी जो है ना शादी का सीजन चल रहा है, तो शादी में जो है ना हम लोग बहुत ही अच्छे अच्छे जो है ना चमकीले और डिजाइनर चूड़ियाँ वगैरह पहनते हैं। दोस्तों एक दिक्कत होती क्या है कि इसमें जो है ना बहुत सारे ग्लिटर वगैरह लगे होते हैं, जो कि आप पहनते हो ना जब अच्छे से तैयार हो जाते हैं उसके बाद क्या होता है ना कि जिसकी जो ग्लिटर है ना सारे कपड़े में लग जाते हैं, स्किन में लग जाते हैं, फेस में लग जाते हैं, जो कि हमारा मेकअप वगैरह भी ख़राब कर देता है। जो कि सबसे ज़्यादा तो क्या होता है ना गले वगैरह में लग जाते हैं, कपड़ों में लग जाते हैं, फेस में भी लग जाते हैं। तो इसे कैसे आप ठीक कर सकते हैं दोस्तों, जिससे आपको भी जो है ना अनकम्फर्टेबल ना लगे। तो इसके लिए करना क्या है दोस्तों, जब भी आप इस तरह की चूड़ियाँ वेयर कर रहे हो ना, तब आपको करना क्या है, इस तरीके से देखिए आपको ले लेना है थोड़ा सा वेसलिन यानी कि बॉडी लोशन। इस तरीके से ले लीजिए और दो दो चूड़ियाँ में इस तरीके से बल्कि हल्के हल्के हाथों से बस आपको जो है ना इस तरीके से थोड़ा सा इसे इस तरीके से देखिए आपको लगा देना। ये देखिए इससे क्या होगा दोस्तों कि इसके जितने भी ग्लिटर वगैरह उखड़ने वाले होंगे, उड़ने वाले होंगे, छूटने वाले होंगे, वो सारे बहुत ही अच्छे से चिपक जाती है और ये जो है ना आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा, आपके मेकअप भी ख़राब नहीं करेंगे। तो होप करती हूँ ये देखिए जितनी भी चूड़ियाँ आपको इस तरीके से लगा लेनी है। इसके बाद तो दोस्तों इस तरीके से देखिए हमने सारी चूड़ियों पर इस तरीके से लगा दिया है पेंसिल। अभी बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है, बिल्कुल भी स्टोन जो है ना ग्लिटर वगैरह निकलेगा नहीं। इससे दूसरी जो फ़ायदा होता है दोस्तों ये होता है क्या है ना कि चूड़ियाँ जो है बहुत ही अच्छे से स्लिपरी हो जाती है। अगर आपको चूड़ियाँ टाइट भी आ रही है ना तो बहुत ही अच्छे से आप इस तरीके से चूड़ियाँ आराम से पहन भी सकोगे। तो है ना एक ही चीज़ से दो दो फ़ायदे हो जाते हैं आपके। चूड़ियाँ जो है ना डिजाइनर होती है तो सोचते हैं चूड़ियाँ टूटे ना, इस तरह से आप बड़े ही आराम से इसे पहन भी सकोगे क्योंकि चूड़ियाँ जो है बहुत ही अच्छे से स्लिपरी हो जाती है। तो अब कहते हैं ये तरीका आपको पसंद आया हो दोस्तों, पसंद आए तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है कि इस तरीके से नेल रिमूवर स्लेटर होता क्या है कि ये जो है तो एक लिक्विड जो कि उड़ने वाली चीज़ें होती है। तो दोस्तों इसमें देखा हो आपने ऑलरेडी इसमें जो है ना होल बने हुए होते हैं। अब एक गलती क्या होती है ना, काफ़ी ज़्यादा महंगे भी आते हैं, तो अगर आप थोड़ा सा गलती से भी इसे ढक्कन जो है थोड़ा सा ढीला रह जाता है ना तो धीरे धीरे करके सारे लिक्विड जो है उड़ जाती है, हमारा जो है सारा पैसा वेस्ट चला जाता है, बहुत जल्दी ये ख़त्म हो जाती है। तो इसे रखने का सही तरीका क्या है दोस्तों, यहाँ पर ले लेना हमें थोड़ा सा कॉटन लेना, ज़्यादा नहीं। इस तरीके से देखिए आपको जो है ना इसमें फिक्स कर देना, ये देखिए इस तरीके से। इससे क्या होगा ना कि अगर हल्की खुली भी रहती है ना तो आपके जो है ना लिक्विड बिल्कुल भी उड़ेंगे नहीं, बहुत ही अच्छे से फिक्स रहेंगे। क्योंकि इस तरीके की चीज़ें अगर बिना यूज किए ही ख़त्म हो जाती है ना तो हमारा बड़ा ही नुकसान हो जाता है। अब देखिए इसमें अगर हल्की खुले भी रहेगी बिल्कुल भी उड़ेगी नहीं। तो है ना दोस्तों ये कमाल के आइडिया, ज़रूर बताइएगा। होप करती हूँ आइडिया पसंद आया होगा। दोस्तों अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है देखिए इस तरीके से वेसलिन से रिलेटेड। अक्सर क्या होता है ठंडी में जो है ना हमारे लिप्स वगैरह बहुत ही ज़्यादा फटते हैं, तो हम लोग वेसलिन का यूज करते हैं जिससे हमारा जो है लिप्स सॉफ्ट बना रहे। लेकिन दोस्तों सिर्फ वेसलिन लगाने से ये देखिए कुछ इस तरीके से होता है। आप कहीं मार्केट भी जाना हो ना तो सबसे पहले हमें वेसलिन लगानी पड़ती है, उसके बाद जो है हम लोग कुछ और अप्लाई करते हैं। आज मैं ऐसा सोल्यूशन बता रही हूँ ना जिससे आपका काम जो है ना वेसलिन और लिपस्टिक दोनों का हो जाएगा और आपको जो है ना दो दो चीज़ें यूज नहीं करनी पड़ेगी। यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी बना करके रखा है क्योंकि मैं इसी तरीके से पूरी ठंडी यूज करती हूँ। ये देखिए सोच रहे होंगे ये पिंक कैसे हो गया। तो यहाँ पे करना क्या है दोस्तों, आपको ले लेना है।
इस तरीके से वैसलीन, ज़्यादा नहीं, कोई अलग सा छोटी सी डिबिया ले लेना है आपको क्रीम वाली। और इसे देखिए इस तरीके से हमने इसमें डाल दिया। आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकती हैं। यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, मैं बस आपको आइडिया दे रही हूँ। अब हमें कोई भी एक लिक्विड लिपस्टिक ले लेनी है जो कि आपको फेवरेट है या फिर इसे आप ज़्यादा मात्रा में यूज करते हो, ज़्यादा यूज करते हो। तो इसलिए देखिए हमने इसे ले लिया है। अब करना क्या है दोस्तों, देखिए थोड़ी सी में बहुत ही अच्छे से बन जाती है। यहाँ पे कलर लेकर के इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। ये देखिए हमारा फ्री में ही जो है ना बहुत ही अच्छा सा लिप ग्लॉस बन के तैयार हो जाता है। कितना सुंदर सा कलर आ जाता है। अब आप इसे लिपस्टिक पे, लिप्स पे अप्लाई करोगे ना तो अलग से आपको ना ही लिप ग्लॉस अप्लाई करना पड़ेगा ना ही लिपस्टिक। ये देखिए कितना प्यारा सा कलर आ जाता है। ये देखिए लाइट पिंक। तो है ना दोस्तों ये कमाल का आइडिया, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और इससे आपके लिप्स, लिप्स भी सॉफ्ट रहेंगे और आपको अलग से लिपस्टिक भी अप्लाई नहीं करना पड़ता। कहीं भी बाहर जाना है, फटाफट से झट से निकलना है तो थोड़ा सा बस ये लगा लीजिए, हमारा जो है ना दोनों काम एक साथ हो जाएगा। तो अब कहती हूँ ये तरीका आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, बहुत ही यूजफुल है, बहुत ही काम किए, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए मैंने एक खाली डब्बा ले लिया, इसे बना करके रख दिया। आप इसे जब मन जब आप घर पे भी यूज कर सकते हो। दोस्तों मेरी आज की जगली टिप्स है फ्रेंड्स, वो आप देखिए इस तरीके से हमने एक साबुन ले लिया है। कोई भी एक नया साबुन ले लीजिए जो कि बिल्कुल नया हो और अच्छे और सुगंधित वाले होने चाहिए। तो चलिए इस साबुन का यूज कैसे करना है दोस्तों, अब हमें लेना है यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से लौंग ले लेना है, आठ से दस। लौंग में भी बहुत ही अच्छी सी खुशबू खुशबू होती है और साबुन में भी बहुत ही अच्छी सी खुशबू होती है। तो दोस्तों यहाँ पे साबुन जो है बिल्कुल नए वाला लेना है। अब जो है ना इस तरीके से हमें लौंग को जो है ना इस तरीके से साबुन में इस तरीके से फंसा देना। देखिए थोड़ा सा दबाएंगे, ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स इसमें छः से सात लौंग को हमने इसमें इसमें लगा दिया है। अभी हम दोस्तों इसका यूज है ना आप बहुत सारे जगहों पे कर सकते हो, जैसे कि बाथरूम में कर सकते हो, kitchen में कर सकते हो, जो फ्रूट वगैरह रखते हैं ना उस पर देखते होंगे बहुत सारे छोटे छोटे कीड़े उड़ते रहते हैं। और आप जो है ना इसे अपने कबर्ड में भी कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो है ना लौंग और साबुन की मिल के जो है ना बहुत ही अच्छी सी खुशबू क्रिएट होती है। और लौंग जो है निगेटिविटी को ख़त्म करती है, पॉजिटिविटी एनर्जी भी देती है। दोस्तों इस तरीके से देखिए आप अपने कप, कपड़ों के जो अलमीरा होते हैं ना उसमें आप कर रख दीजिए, कहीं भी इस कोने में रख दीजिए। इसे कपड़ों के बीच में नहीं रखना, कपड़ों के ऊपर नहीं रखना, इसे साइड में रखना, क्योंकि ये साबुन है थोड़े बहुत दाग भी लग सकते हैं। तो इस तरीके से आपको कहीं भी साइड में रख दीजिए। इससे जो है ना आपके अलमीरा से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती रहेगी और इसमें जो है ना जो कपड़ों वाली जो बैड स्मेल होती है ना वो भी सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो होप करती हूँ दोस्तों ये तरीका आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ ऐसे ऐसे टिप्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा।